बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। SS Food kitchen में खुश आमदीद। अल्लाह ताला से दुआ हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको सदा अपनी रहमतों के साथ में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सा हलवाई जैसा गाजर का gajrela की रेसिपी को लेकर आई हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सा बनकर रेडी होता है और कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी कि आप घर पर बिल्कुल हलवाई जैसा gajrela बनाकर रेडी करेंगे, क्योंकि अक्सर घर में जब हम gajrela बनाते हैं तो हमारे चावल और गाजरें अलहदा-अलहदा नज़र आ रही होती हैं और उसकी लुक भी सही नहीं नज़र आती और ना ही वो खाने में ही मज़े का लगता है। तो आज मैं आपको ज़्यादा क्वांटिटी में हलवाई जैसा gajrela बनाना बताऊंगी और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स ऐसी आपके साथ शेयर करूंगी और आपको बताऊंगी कि क्या गलतियां आप करते हैं जिसकी वजह से आपका gajrela सही नहीं बन पाता। तो चले बिना टाइम वेस्ट किए ही इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। अब ये सबसे पहले मेरे पास आधा किलो चावल हैं जिनको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया। अब इनको वॉश करके तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से सोक होने के लिए रख देंगे। ये देखिए चावलों को सोक किए हुए तकरीबन मुझे चार से पाँच घंटे ही हो चुके हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ चलते हैं। अब एक बड़ा देचका है मेरे पास और बारह किलो दूध की हम रेसिपी बना रहे हैं। तो हम दूध को जब हम दूध ਗਵਾਲੇ से ਹੀ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੋਧੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਦੁੱਧ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਛਾਣ ਕੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਕੱਖ ਸ਼ੱਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦੁੱਧ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ये देखें आप। और अब जो बाकी दूध बच गया है वो भी हम अच्छे से स्ट्रेन करके डालेंगे। ये छोटी छोटी बातें होती हैं जिनको हम फॉलो करें तो हम हमें बाज़ार से कोई चीज़ मंगवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बिल्कुल बाज़ार जैसा चीज़ों का जायका हम घर पर ही बना कर रेडी कर लेंगे। तो नहीं जी नहीं जी माशाल्लाह बारह किलो मेरे पास दूध था और दो किलो मैंने इसमें पानी ऐड किया। और पानी मैंने इसमें क्यों ऐड किए ये मैं अब आपको आगे जाके बताऊंगी। अब आठ से नौ अदद मेरे पास छोटी इलायची हैं, वो मैंने ऐसे ही डाल दी। अगर आप इसको खोल कर डालना चाहें तो खोल कर डाल लें, वैसे भी डालें तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा ही आएगा। दूध के नीचे फ्लेम को ऑन करके दूध को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। और अब हम करेंगे चावलों को मैशर की मदद से मैश, क्योंकि एक ये भी गलती होती है कि हम चावलों को ऐसे ही डाल देते हैं gajrela बनाने के लिए, वो अच्छे से मैश नहीं होते। हम पहले मैशर की मदद से इसको कर लेंगे मैश और फिर हम करेंगे इसको दूध में ऐड। तो अगर अभी तक आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। और साथ में दिए गए बेल आइकन को तो प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि उससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी और नोटिफिकेशन पहुंचेगी तो ज़ाहिर है आपको अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। अब सारे चावलों को हम कर देंगे अच्छे से मैश और मैश करने के बाद हम कर देंगे इसको दूध में में ऐड। और अब आप चावलों को देखें, ये चावल मैश करने का हमें ये फ़ायदा होगा कि ये दूध में जल्दी पक भी जाएंगे और घुल भी दूध में जल्दी जाएंगे।
तो लें जी, दूध हमारा हो चुका है नीम गर्म। अब मेरे पास मैश किए हुए जो आधा किलो चावल हैं वो इसमें हम कर देंगे ऐड। और अब दूध मेरे पास बारह किलो है, चावल हम इसमें आधा किलो डालेंगे। ज़्यादा चावल डालने से भी हमारा gajrela अच्छा नहीं बनता। चावलों की क्वांटिटी को आप ध्यान में रखिएगा। अब इसको कर देंगे हम अच्छे से मिक्स और फ्लेम अब हम अपना हाई पे रखेंगे। ये देखिए दूध को आ चुका है एक उबाल और चावल भी हमारे थोड़े से कुक हो चुके हैं। अब हम इसमें कर देंगे गाजरों को ऐड। ਤੇ ਲੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਜੇ ਦੋ ਕਿਲੋ ਕੱਦੂਕਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗਾਜਰਾਂ। ਤੇ ਗਾਜਰਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਜਰੇਲੇ ਵਾਸਤੇ ਲਵੋ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਕਿ ਗਾਜਰਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਲਾਲ ਲਾਲ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਜਰੇਲੇ 'ਚ ਗਾਜਰਾਂ ਲਾਲ ਲਾਲ ਇੱਕ ਤੇ ਲੁੱਕ ਵਾਈਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦਾ ਟੇਸਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਆਉਂਦਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਕਸ ਤੇ ਫਲੇਮ ਅਸੀਂ ਹਾਈਏ ਵੀ ਆਪਣਾ ਹਾਈ ਤੇ ਹੀ ਰੱਖਾਂਗੇ। अभी हमें इसे हाई फ्लेम पे ही पकाना है और हाई फ्लेम पे तब तक पकाना है जब तक इसको एक दो उबाल ना आ जाए। जैसे ही उबाल आएंगे हम इसको मीडियम पे कर देंगे और फिर मीडियम पे ही इसको पकाते रहना है। और जब भी आप gajrela बनाएं और चावलों को और गाजरों को आप इकट्ठा कभी मत डालें। चावलों को पहले डालकर तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए कुक कर लें और फिर इसमें गाजरें ऐड करें। इससे गजरेले का एक ख़ास लुक आती है और टेस्ट भी इसका अच्छे से डेवलप हो जाता है। तो लें जी, दूध को आ चुका था अच्छे से उबाल और मैंने फ्लेम को कर दिया है मीडियम पे। और मीडियम फ्लेम पे हमें तकरीबन इसको एक घंटे के लिए ही पकाना है और तब तक पकाते रहना है जब तक ये यकजान ना हो जाए और ये बिल्कुल खोया टाइप ना बन जाए और चम्मच को मुसलसल चलाते रहना है। अब गजरेले को पकते हुए तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा टाइम हो चुका है। अब मैं टू टेबल स्पून इसमें मैंगो कस्टर्ड पाउडर का शामिल करूँगी। कस्टर्ड पाउडर आप किसी भी फ्लेवर का ले सकते हैं, आप वनीला का भी ले सक, ले सकते हैं। कस्टर्ड पाउडर डालने का ये फ़ायदा होगा, एक तो दूध जल्दी ठीक हो जाएगा और ये डालने से गजरेले का टेस्ट भी ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर दिया था। अब इसके लुक चेक करें, ये देखिए काफ़ी हद तक ये ठीक हो चुका है। अब कर देंगे इसमें चीनी को ऐड। अब मैं डेढ़ कप चीनी का ऐड करूँगी और मेजरमेंट के हिसाब से ये डेढ़ पाव होगी। अगर आप इससे ज़्यादा चीनी खाना पसंद करते हैं या मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक घंटा हो चुका है इसको बनाते हुए। इसकी आप लोग चेक करें, इसको बनाते हुए चम्मच को मुसलसल ही चलाना है, क्योंकि अगर हम चम्मच को नहीं चलाएंगे तो ये दूध जैसे ही नीचे लगेगा इसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो सकता है। ये आप इसकी लुक चेक करें और जैसे ही ये ठंडा होगा तो ये कमाल का मज़ेदार सा हलवाई जैसा ही हमारा गाजर का gajrela बनकर रेडी होगा।
तो लीजिए मैंने कर लिया है अपने प्यारे प्यारे देसी से प्यालों में गाजर के gajrela को डिश आउट। अब हम करेंगे इसको गार्निश, क्योंकि मैंने नट्स gajrela में ऐड नहीं किए, मुझे वो नहीं अच्छे लगते, इसकी बस अब मैं गार्निश करूँगी। अब आप इसमें जो भी नट्स को ऐड करना चाहें कर सकते हैं, काजू, पिस्ता, बादाम, जो भी ऐड करना चाहें आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। इतना ज़बरदस्त सा इसको कर लिया डेकोरेट। अब हम चम्मच की मदद से आपको खा कर दिखाएंगे। ये देखें ये क्या कमाल का और ज़बरदस्त सा बनकर रेडी हुआ है। यकीनन आपके मुंह में भी पानी आ गया होगा। ये देखें थोड़ी सी घर पर मेहनत करने से बिल्कुल बाज़ार जैसा हमने गाजर का gajrela बनाकर रेडी कर लिया है। ये देखें ये क्या कमाल का लग रहा है। तो ले व्यूअर्स, ये है फाइनल लुक हमारे मज़ेदार से ज़बरदस्त से winterspecial गाजर के gajrela की, और वो भी बिल्कुल halwai style. क्योंकि अक्सर घर में जब ज़्यादा मेहमान आ जाते हैं, हम किसी की दावत करते हैं, तो हमें ऐसी चीज़ें बाज़ार से मंगवानी पड़ती हैं। तो आप मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए गाजर का gajrela घर बनाएंगे तो आपको बाज़ार से मंगवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैंने इसी वजह से आपसे ज़्यादा क्वांटिटी में रेसिपी को शेयर किया है। तो चलें आप भी जल्दी जल्दी अपने किचन में जाएं और इस रेसिपी को फॉलो करते हुए रेसिपी बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपका gajrela कैसा बना। नेक्स्ट रेसिपी के लिए देखते रहें SS Food kitchen. अल्लाह।